नमस्कार दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है बीएड अभ्यर्थियों को लेके। आपको बता दें, अब बीएड वालों को जो है 1st Level में शामिल करने का आदेश आ चुका है। और दोस्तों, सबसे बड़ा कंफ्यूजन यही बना हुआ है कि जिन अभ्यर्थियों ने B.ED 2nd Level के लिए आवेदन कर दिया है तो अब उन्हें जब 1st Level में शामिल किया गया है तो क्या वो 1st Level के लिए दोबारा से उन्हें आवेदन करना होगा, दोबारा से उन्हें क्या साढ़े पाँच सौ रुपये का चालान कटवाना होगा? ये काफ़ी सवाल है। और कब से जो है वो दोबारा से 1st Level में करेक्शन करवा के शामिल हो सकते हैं, ये तमाम सवाल जो है B.ED डिग्रीधारियों के मन में चल रहे हैं। तो आज इन सभी सवालों का जवाब इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि स्पष्ट दिशा निर्देश के अंतर्गत B.ED वालों को 1st Level में शामिल किस प्रकार से किया जाएगा, कितना उन्हें चालान जमा कराना होगा, किस तारीख से किस तारीख तक आवेदन कर सकते हैं, संपूर्ण ए टू जेड जानकारी आज इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और अगर आप टीचिंग लाइन से संबंधित हर प्रकार की पल पल की अपडेट हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से देखना चाह रहे हैं तो वीडियो के नीचे रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में बेल घंटे के निशान को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों आप देख सकते हैं राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा 2021 द्वारा 5 फरवरी 2021 को जो विज्ञप्ति है, जो संशोधन हुआ था, वो विज्ञप्ति संशोधित विज्ञप्ति जारी हो चुकी है। इसमें आप देख सकते हैं माननीय उच्च न्यायालय जोधपुर द्वारा पारित आदेश दिनांक 5/2/2021 की अनुपालना में REET 2021 के आवेदन प्राप्ति की जो अंतिम तिथि है उसे अब 19 फरवरी 2021 तक बढ़ा दिया गया है। अभ्यर्थी दिनांक 19/2/2021 तक अपना ऑनलाइन शुल्क जमा करा सकते हैं तथा ऑनलाइन आवेदन पत्र दिनांक 20/2/2000 तक भर सकते हैं। अब दोस्तों पुनः आवेदनकर्ताओं के लिए स्पष्ट निर्देश यहाँ पे दिए हुए हैं। जिन लोगों ने पहले आवेदन कर दिया है उनके लिए स्पष्ट निर्देश क्या दिए हुए हैं। तो दोस्तों दिनांक 4 फरवरी 2021 तक फीस जमा कर चुके अभ्यर्थी जो है दिनांक 8 फरवरी 2021 तक अपना ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऐसे में जो अभ्यर्थी B.ED व एनआईओएस या डीएलईडी योग्यताधारी है, यानी कि जो बीएसटीसी धारी है, वे लेवल फर्स्ट के लिए दिनांक 9/2/2021 से 19/2/2021 तक आवेदन कर सकते हैं। जिन B.ED योग्यताधारी अभ्यर्थियों द्वारा लेवल सेकंड के लिए आवेदन किया जा चुका है, ऐसे अभ्यर्थी शुल्क के अंतर की राशि दो सौ रुपये जमा करा जमा कराकर अपना पंजीकरण दोनों लेवल के लिए संशोधित कर सकते हैं। यानी कि आपको बता दें, इससे पहले जो चालान की जो राशि जो थी दोस्तों, अगर दोनों लेवल से अगर आप जो है फर्स्ट एंड सेकंड लेवल दोनों से अगर आप आवेदन करते हैं तो आपको साढ़े सात सौ रुपये जमा कराने होंगे। वहीं हम बात करें जिन लोगों ने सेकंड स्पेशल एक लेवल से आवेदन किया है तो उनके साढ़े पाँच सौ रुपये लगे हैं, यानी कि हम साढ़े सात सौ में से अगर पाँच सौ घटाते हैं तो दो सौ रुपये यहाँ पे बचे हुए हैं दोनों लेवल के। तो अगर जो अभ्यर्थी 1st Level में भी आवेदन करना चाह रहा है, जिसने सेकंड में आवेदन कर दिया है, तो उसको मात्र दो सौ रुपये जमा कराने होंगे, ना कि दोबारा से साढ़े पाँच सौ या साढ़े सात सौ का चालान कटाना होगा।
इसी के अलावा दोस्तों आपको बता दें, आवेदन से वंचित रह चुके सभी अभ्यर्थियों को 9 फरवरी से 20 फरवरी तक आवेदन करने का मौका यहाँ पे अंतिम रूप से दिया गया है और यहाँ पे स्पष्ट रूप से कह दिया है कि आवेदन की इस तिथि के पश्चात कोई भी आवेदन तिथि जो है नहीं बढ़ाई जाएगी। आवेदन उपरोक्त सभी आवेदनकर्ता जो है आवेदन में जितनी भी त्रुटियां हैं उनको भी आंशिक संशोधन जो है 22 फरवरी से 25 फरवरी तक कर सकते हैं। यानी कि जिन्होंने आवेदन फॉर्म में आवेदन करते समय कोई भी त्रुटि या गलती से कोई भी गलत जानकारी एंटर कर दी है तो उसमें संशोधन जो है 22 फरवरी से लेके और 25 फरवरी तक उसमें संशोधन भी कर सकते हैं। मेरे को काफ़ी कमेंट आ रहे थे जिसमें यही पूछा जा रहा था कि सर क्या संशोधन करने का मौका दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, तो बिल्कुल संशोधन का मौका दिया जाएगा। 22 फरवरी से लेकर और 25 फरवरी तक आप उसमें संशोधन कर सकते हैं। आशा करता हूं कि आपके मन में अब कोई भी सवाल या कोई भी डाउट नहीं बचा होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई भी सवाल या कोई भी कन्फ्यूजन, कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में बेझिझक शेयर कर सकते हैं। मैं रिप्लाई के माध्यम से या नेक्स्ट वीडियो में आपको उस समस्या का समाधान बताऊंगा। और दोस्तों आशा करता हूं कि आपको जानकारी पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थियों के बीच शेयर जरूर करें। और दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी भी वीडियो के नीचे रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए पास में दोस्तों बेल या घंटे के निशान को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल ना भूलें।